हेलो दोस्तों, easy to learn by VRakesh channel पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम अपने चैनल के माध्यम से बहुत सारे कवच, स्तोत्र आदि सरल करके लाने का प्रयास कर रहे हैं। आज हम आप लोगों के लिए माता श्री सरस्वती का विश्वजयं कवच लेकर के आए हैं। यह ब्रह्मवैवर्त पुराण से लिया गया है। यह कवच बहुत ही प्रभावशाली है और मंत्रौघ कवच है, यानी बहुत सारे बीज मंत्रों और मंत्रों से बनाया गया है, भरा परा है। ओम गणेशाय नमः, ओम श्री गुरुवे नमः, ओम नमः शिवाय। ब्रह्मोवाच, शृणु वत्स प्रवक्ष्यामि कवचं सर्वकामदं श्रुतिसारं श्रुतिसुखं श्रुतयुक्तं श्रुतिपूजितम् उक्तं कृष्णेन गोलोके मह्यं वृन्दावने वने रासेश्वरेण विभुना रासे वैरासमण्डले। अतीव गोपनीयं च कल्पवृक्षसमं परम् अश्रुता अद्भुतमन्त्राणां समूहैश्च समन्वितं यद् धृत्वा पठनाद् ब्रह्मन् बुद्धिमांश्च बृहस्पतिः। यद् धृत्वा भगवान् शुक्रः सर्वदैत्येषु पूजितः। भगवान शुक्रः को भगवान शुक्रः भी बोल सकते हैं। यद् धृत्वा भगवान शुक्रः सर्वदैत्येषु पूजितः। पठनाद धारणाद वाग्मी कवीन्द्रो वाल्मीको मुनिः। कवीन्द्रो वाल्मीको मुनिः। स्वायंभुवो मनुश्चैव यद्धृत्वा सार्वपूजितः। कणादो गौतमः कण्वः पाणिनिः शाकटायनः। यह सभी ऋषि मुनियों के नाम हैं। कणाद ऋषि, गौतम ऋषि आदि। कणादो गौतमः कण्वः पाणिनि शाकटायनः। ग्रंथं चकार यद्धृत्वा दक्षः कात्यायनः स्वयं। धृत्वा वेद विभागं च च पुराणान्य अखिलानि च। चकार लीला मात्रेण कृष्णद्वैपायनः स्वयं। शातात् पश्च संवर्तो वसिष्ठश्च पराशरः। यद् धृत्वा पठनाद् ग्रन्थं याज्ञवल्क्यश्चकारसः। याज्ञवल्क्यश्चकारसः।
ऋष्य शृंगो भरद्वाजश्च आस्तिको देवलस्तथा जैगीष वयोवथ जाबालिर् तद् य तद्धृत्वा सर्वपूजितः। कवचस्यास्य विप्रेन्द्र ऋषिरेश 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 प्रजापतिः स्वयं बृहस्पतिश्छन्दो देवो रासेश्वरः प्रभुः। सर्वतत्त्वपरिज्ञाने सर्वार्थे अपि च साधने कवितासु च सर्वासु विनियोगः प्रकीर्तितः। तो यहाँ पर विनियोग के लिए श्लोक दिया हुआ है। इस श्लोक के आधार पर विनियोग का मंत्र बनाया जा सकता है। जैसे इस के ऋषि प्रजापति हैं, बृहस्पति छंद है, रासेश्वर प्रभु स्वयं देवता हैं और सर्वतत्व परिज्ञान आदि की प्राप्ति के लिए इसका विनियोग किया जाता है। तो इसके बाद आप Mata Sarasvati का कोई एक ध्यान कर लें, उसके बाद उनका पूजन आदि कर लें, मंत्र जप करना हो तो मंत्र आदि कर लें, फिर मूल कवच का पाठ प्रारंभ करें। मूल कवच पाठ। ओम ह्रीं सरस्वत्यै स्वाहा शिरो में पातु सर्वतः। श्रीं वाग्देवतायै स्वाहा भालं मे सर्वदावतु। ॐ सरस्वत्यै स्वाहेति श्रोत्रं पातु निरन्तरम्। ॐ श्रीं ह्रीं भारत्यै स्वाहा भारत्यै स्वाहा नेत्रयुग्मं सदावतु। ॐ ह्रीं वाग्वादिन्यै स्वाहा नासां मे सर्वतो अवतु। ह्रीं विद्या अधिष्ठात्री देव्यै विद्या अधिष्ठात्री देव्यै स्वाहा श्रोत्रं सदावतु। ॐ श्रीं ह्रीं ब्राह्म्यै स्वाहेति दन्तपङ्क्तिः सदावतु। ऐं इत्येकाक्षरो मन्त्रो, ऐं इत्येकाक्षरो, ऐं इत्य एकाक्षरो, ऐं बीज मंत्र मंत्रो मम कंठं सदावतु। ॐ श्रीं ह्रीं पातु मे ग्रीवां स्कन्धं मे श्रीं सदावतु। श्रीं विद्या अधिष्ठात्री देव्यै स्वाहा वक्षः सदावतु। ॐ ह्रीं विद्या स्वरूपायै स्वाहा मे पातु नाभिकाम्। ॐ ह्रीं क्लीं वाण्यै स्वाहेति मम पृष्ठं सदावतु।
पृष्ठम के जगह पे पृष्ठम भी हो सकता है, बोल सकते हैं आप। ओम सर्ववर्णात्मिकायै पादयुग्मं सदावतु। सर्ववर्णात्मिकायै सर्ववर्ण आत्मिकाय सभी वर्णों की आत्मा। ओम वाग्धिष्ठात्री देव्यै सर्वांगम में सदावतु। ओम सर्वकंठवासिन्यै स्वाहा प्राच्यां सदावतु। ओम सर्वकंठवासिन्यै स्वाहा प्राच्यां सदावतु। ओम ह्रीं जिह्वाग्रवासिन्यै स्वाहा अग्निदिशि रक्षतु। ओम ऐं श्रीं ह्रीं सरस्वत्यै बुद्धजनन्यै स्वाहा। सततं मंत्रराजो अयं दक्षिणे मां सदावतु। ॐ ह्रीं श्रीं त्रयक्षरो मंत्रो नैऋत्यां मे सदावतु। कविजिह्वाग्रवासिन्यै स्वाहा मां वारुणे अवतु। ॐ सदम्बकायै सदम्बकाय सद अम्बकाय अंबिका माता के लिए। ॐ सदम्बकायै स्वाहा वायव्यय मां सदा अवस्तु सदा अवस्तु। ॐ गद्य पद्य वासिन्यै स्वाहा माम उत्तरे अवतु। ॐ सर्वशास्त्रवासिन्यै स्वाहैशान्यां स्वाहैशान्यां सदावतु। या स्वाहा ऐशान्यां सदावतु समान है। ओम ह्रीं सर्व पूजितायै स्वाहा चोर्ध्वं च ऊर्ध्वम ऊपर की ओर, च ऊर्ध्वं सदावतु। ओम ह्रीं पुस्तकवासिन्यै स्वाहा अधो मां सदा अवतु। अधो नीचे की ओर की दिशा, नीचे की दिशा। स्वाहा अधो मां सदावतु। ओम ग्रंथ बीज रूपायै स्वाहा मां सर्वतो अवतु। तो कवच यहीं तक है, मूल कवच यहीं तक है। इसके बाद फलश्रुति का भाग है। इति ते कथितं विप्र सर्वमंत्रौघ विग्रहम इदं विश्वजयं नाम कवचं ब्रह्मारूपकं पुरा श्रुतं धर्म वक्त्रात् पर्वते गंधमादने, गंधमादन पर्वत का नाम है। पर्वते गंधमादने तव स्नेहान मया ख्यातं प्रवक्तव्यं न कस्यचित्। गुरुम अभ्यर्च विधिवद, लाल वाले श्लोक देखें।
गुरुम अभ्यर्च विधिवद वस्त्रा अलंकार चंदन प्रणम्य दंडवद भूमौ कवचम धारयेत सुधि। यानी गुरु का विधिवत पूजन अर्चन करने के बाद वस्त्र, अलंकार, चंदन आदि से पूजन करके और उन्हें दंडवत भूमि पर दंडवत होकर के उन्हें प्रणाम करने के बाद यह कवच धारण करना चाहिए। ऐसा यहाँ कहा गया है। गुरुम अभ्यर्च विधिवद वस्त्रा अलंकार चंदन प्रणम्य दंडवद भूमौ कवचम धारयेत सुधि। पंचलक्ष जपेनैव सिद्धं तु कवचं भवेत्। यदि स्यात् सिद्ध कवचो बृहस्पति समो भवेत्। यदि यह कवच सिद्ध हो जाता है तो वह साधक बृहस्पति जी के समान हो जाता है। महावाग्मी कवीन्द्रश्च त्रैलोक्य विजयी भवेत्। शक्नोति सर्वं जेतुं स कवचस्य प्रभावतः। इदं ते कान्नव शाखोक्तं कथितं कवचं मुने। स्तोत्रं पूजाविधानं च ध्यानं वै वन्दनं तथा। इति श्री ब्रह्मवैवर्ते महापुराणे प्रकृतिखंडे नारद नारायण संवादे सरस्वती कवचम नाम चतुर्थो अध्याय। ओम। यह ब्रह्मवैवर्त महापुराण के प्रकृति खंड के भाग में है और यह नारद और नारायण जी के संवाद के रूप में है। यह इस खंड में चतुर्थ अध्याय में है। यहाँ पर मूल श्लोक की संख्या आप देखेंगे नब्बे, इक्यानवे, बानवे रखी गई है, तो उस पुस्तक में देखने पर आपको वहाँ पर यह प्राप्त हो सकता है। Mata Sarasvati ज्ञान की देवी मानी जाती हैं। सभी ज्ञान विज्ञान सभी इन्हीं के, इन्हीं की कृपा से प्राप्त होते हैं। तंत्र मंत्र आदि में जितने भी ज्ञान की चीज़ें भरी हुई है उनकी मूल देवी Mata Sarasvati ही हैं, तो इनकी पूजन अर्चन अवश्य ही करनी चाहिए। Mata Sarasvati के पूजन में प्रायः सफ़ेद रंग के फूल, फल, मिठाइयों का अधिक प्रयोग किया जाता है। धन्यवाद।